बड़ी खबर सामने आ रही है, उसका रुख कर रहे हैं। बड़ी खबर इस वक्त पेपर लीक को लेकर, जहाँ केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला लिया। News24 पर आप देखिए किस तरह से डस्टर कार से पकड़ा गया था आरोपी सिकंदर। News24 पर नीट मामले में आरोपी की कार। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं। सौरभ जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ News24 पर नीट मामले में आरोपी की कार। सौरभ, मैं चाहती हूं कि आप एक्सप्लेन करें कि किस तरह से सिकंदर तक पुलिस पहुँची थी, किस कार से उसकी बरामदगी हुई है, जो जानकारी News24 एक्सक्लूसिवली दे रहा है।
जी बिल्कुल, आज सुबह भी हम लोग अपने दर्शकों को बता रहे थे कि कैसे एक अनजान कॉल आया था और उसके बाद पटना पुलिस, और अगर विशेष अगर बात करें तो कैसे शास्त्री नगर थाना की जो पुलिस है वह एक्टिव हो गई थी और सबसे पहले उन्होंने एक पूरी टीम बनाया और उसके बाद वो शहर के अलग-अलग जगहों पर जाकर वो छापेमारी कर रहे थे और एक सघन जांच कर रहे थे। और उसी समय उन्हें टिप मिली थी कि एक Jharkhand नंबर की गाड़ी है डस्टर, उसी से कुछ लोग ऐसे संदिग्ध लोग घूम रहे हैं जिन्होंने पे, जिनका संबंध पेपर लीक मामले से हो सकता है। तो ये जो गाड़ी है जो आप देख रहे हैं डस्टर गाड़ी है, ये Jharkhand नंबर की गाड़ी है J H zero one B W double zero one nine. इसी गाड़ी को सबसे पहले शास्त्री नगर की, शास्त्री नगर थाना की जो पुलिस थी वो इस गाड़ी को पकड़ती है और इसके जो डॉक्यूमेंट थे वो मांगा जाता है चेक करने के लिए। और इस गाड़ी में आगे की सीट पर ड्राइवर जो जिसका नाम बिट्टू था और उसके साथ जो बैठा रहता है यानी परीक्षा माफिया सिकंदर, इसी गाड़ी की अगली सीट पर वह बैठा हुआ था। और उसके बाद जब पुलिस जो है यानी शास्त्री नगर थाने की जो पुलिस है वह जब इस गाड़ी की गाड़ी का चेक, गाड़ी को चेक करती है तो इसमें उन तेरह अभ्यर्थी बच्चों का एडमिट कार्ड बरामद होता है। और उसके बाद ही जो पुलिस है वो एक एक करके सभी जो अभ्यर्थी हैं उनको, उनको पकड़ती है और उनके परिजनों को पकड़ा जाता है। तो आप समझ सकती हैं कि इस गाड़ी की अहमियत क्या है। अगर यह गाड़ी पकड़ा नहीं जाता तो शायद पेपर लीक मामले में जो खुलासा पटना पुलिस की तरफ से, शास्त्री नगर पुलिस की तरफ से हुआ है वो नहीं होता। और सबसे बड़ी बात है कि शास्त्री नगर थाने के जो एसएचओ हैं उन्होंने बिल्कुल काफी बढ़िया काम किया है। उन्होंने तुरंत ही एक पूरी टीम बनाई और उसके बाद वो टीम जो है वो शहर के अलग-अलग जगहों पर गई, वहां पर छापेमारी कर रही थी और उसी दौरान यह डस्टर कार जो है वो बरामद किया गया, जिसमें न केवल सिकंदर बल्कि आयुष के जो परिजन थे, उनके जो फादर थे, वो भी इस गाड़ी में बैठे हुए थे। गाड़ी जो चला रहा था, यानी ड्राइवर जो था, बिट्टू उसका नाम है। हालांकि अभी सभी जो चार लोग हैं वह पुलिस की गिरफ्त में हैं और वो जेल भेजे जा चुके हैं, लेकिन निश्चित तौर पर इसी गाड़ी की टिप मिली थी और उसके बाद पटना पुलिस एक्टिव हुई थी और वो सड़कों पर उतर गई थी। ये भी टिप मिला था कि नीट का जो एग्जामिनेशन सेंटर राजवंशी नगर में है, जो डीएवी स्कूल में एग्जामिनेशन सेंटर है, वही आसपास में ये गाड़ी मिल सकती है। तो निश्चित तौर पर पहले ये गाड़ी पकड़ी गई और ये गाड़ी शायद अगर नहीं पकड़ी जाती तो आज इतना बड़ा खुलासा जो पटना पुलिस और शास्त्री नगर थाने के तरफ से हुआ है वो शायद नहीं हो पाता है। जी
बिल्कुल सौरभ, वो जो शुरुआती वो जो तीन घंटे थे, यानी जो एग्जाम से पहले का जो समय था जब पुलिस के को टिप मिली थी, वो बहुत क्रूशियल, बहुत इंपॉर्टेंट था और शायद वहीं जिस तरह से एक्टिव नजर आई Bihar पुलिस, उस अगर वो नहीं होता तो शायद यहां कड़ी दर कड़ी नहीं खुल पाती और तमाम जो अपराधी हैं जो इस वक्त पुलिस की गिरफ्त में हैं उन तक पुलिस का पहुंच पाना बहुत मुश्किल होता। लेकिन सौरभ, ये टिप देने वाला कौन था, कुछ उसके बारे में जानकारी मिली है?
जी, पुलिस अभी इसका खुलासा नहीं कर रही है, लेकिन निश्चित तौर पर वो टिप आने के बाद जिस तरीके से अगर शास्त्री नगर थाने की बात करें, उनके सब इंस्पेक्टर की बात करें, तो वो जिस तरीके से एक्टिव हुए, आनन फानन में तुरंत ही उन्होंने एक दस लोगों की टीम बनाई और उसके बाद अलग अलग जगहों पर छापेमारी शुरू हो गई थी। और उसके बाद जिस तरीके से टिप मिली थी कि एक गाड़ी है, झारखंड नंबर का गाड़ी है और उसी में जो पेपर माफिया है, जो परीक्षा माफिया है, वो घूम रहे हैं और एग्जामिनेशन सेंटर के आसपास ही घूम रहे हैं। उसके बाद ही आनन फानन में सभी जो जो टीम थी, जो पुलिस की टीम थी, वो एक्टिव हुई, अलग अलग जगहों पर जाकर वो छापेमारी कर रही थी। उसी दौरान पुलिस को यह डस्टर कार जो है वो दिखाई दी और उसके बाद इसको रोका गया। हालांकि इसको रोकने में भी पुलिस ने काफी मेहनत की थी, कारण अचानक जब इसे हाथ दिया गया था तो ये नहीं रुका था, थोड़ा सा पुलिस ने इस गाड़ी को पीछा किया था और उसके बाद इस गाड़ी को रोकी गई। और जब बाहर लोगों को उतरने के लिए बोला गया, गाड़ी की पूरी चेकिंग की गई, तो इस गाड़ी में अगली सीट पर सिकंदर बैठा हुआ था और वही निश्चित तौर पर इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड है।
हम्म
और जब इस गाड़ी की चेकिंग की गई तो तेरह अभ्यर्थियों का एडमिट कार्ड मिला और उसके बाद ही दर पर
और जाहिर तौर पर सौरभ, ये कोई पहला पेपर लीक का मामला तो होगा नहीं, इससे पहले भी पेपर लीक जैसे ही कई मामलों में वो शामिल भी हो सकते हैं।
जी बिल्कुल हो सकते हैं। जिस तरीके से सिकंदर ने कबूलनामा किया है पुलिस के सामने कि सिकंदर संपर्क में आया अमित आनंद और nitish kumar, यानी अमित और अमित आनंद और nitish kumar सिकंदर के पास गए थे।
हम्म।
हालांकि सिकंदर जूनियर इंजीनियर था, नगर विकास विभाग में वो जूनियर इंजीनियर था और अमित आनंद और nitish kumar ने ही सिकंदर को बोला कि देश का कोई भी परीक्षा हो, हम उस परीक्षा का जो पेपर है उसको लीक कर सकते हैं। उसके बाद नीट का एग्जाम आया, सिकंदर को ऑफर मिला कि अगर आप चाहते हो, अगर आपके पास छात्र है तो हम नीट का जो क्वेश्चन पेपर है वो आपको लीक करके दे सकते हैं। तीस से बत्तीस हजार, तीस से बत्तीस लाख रुपए में यह सौदा तय हुआ। हालांकि सिकंदर आगे जिन छात्राओं से, छात्रों से बात किया वो चालीस लाख में बात किया था, कारण वो जानता था कि अगर तीस से बत्तीस लाख रुपया हम अमित आनंद और nitish kumar को दे देंगे तो मुझे कुछ नहीं बचेगा।
हम्म।
इसीलिए वो अपने थ्रू जिन बच्चों से बात किया उनसे चालीस लाख रुपए में सौदा किया था। सिकंदर ने ये सारी बातें जो है वो पुलिस के सामने कबूल किया है, उसने स्वीकार किया है कि कैसे वो अमित आनंद और nitish kumar के संपर्क में आया, कैसे क्वेश्चन पेपर जो है वो एक दिन पहले यानी चार मई को पटना पहुंचा, कैसे चिंटू के मोबाइल पर पहला जो क्वेश्चन पेपर है वो आया, फिर उसका आंसर की तैयार किया, बच्चों को दिया गया, बच्चों को रटवाया गया और उस सारे जो परीक्षा माफिया थे उनके संरक्षण में सभी बच्चों को अलग-अलग पटना के सेंटर पर पहुंचाया गया और सारे जो परीक्षा माफिया थे वो सेंटर के आसपास ही अपनी गाड़ी में घूम रहे थे।
हम्म।
तो निश्चित रूप से अगर यह गाड़ी पकड़ी नहीं गई, गई होती, अगर सिकंदर पकड़ा नहीं गया होता तो पूरा जो मामला है उसका खुलासा नहीं होता और इतना बड़ा मामला जो आज निश्चित रूप से एक बड़ा सा सवाल बन गया है, क्योंकि आपने देखा होगा कि कैसे शिक्षा मंत्री ने शुरू में कहा था कि कोई गड़बड़ी नहीं हुई है, कोई क्वेश्चन पेपर लीक नहीं हुआ है।
हम्म। ठीक है,
तो निश्चित रूप से अगर यह गाड़ी पकड़ी नहीं जाती, सिकंदर पकड़ा नहीं जाता और इतना बड़ा खुलासा नहीं हो पाता अगर यह गाड़ी और सिकंदर को।
बिल्कुल, हर दिन इस मामले में एक से बढ़कर एक नए नए खुलासे यहाँ हो रहे हैं और वो तमाम तस्वीरें भी आप ग्राउंड जीरो से हमारे सामने रख रहे हैं। सौरभ, आप लगातार बने रहिएगा, अपडेट लगातार इस मामले पर लेते रहेंगे।